हेलो दोस्तों, आज हम लोग besan ke laddoo बनाने जा रहे हैं। तो चलिए आज मैं उसकी रेसिपी अब शेयर करती हूँ आपके साथ। तो सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे, मोटे तले वाली कढ़ाई लेंगे और उसको गैस पर चढ़ा देंगे। फिर उसमें हम घी डालेंगे। जब घी हल्का गर्म हो जाए, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का ही गर्म करना है, तो हल्का गर्म हो जाए फिर उसमें हम <clears throat> बेसन को डालेंगे। बेसन डाल के उसको अच्छे से फिर हम भूनेंगे। ये देखिए मैं बेसन डाल रही हूँ। अब घी बहुत ना तो बहुत ज़्यादा गर्म है और ना ही ज़्यादा ठंडा है, बस नॉर्मल हल्का गुनगुना है। मैंने इसमें अब बेसन डाल दिए हैं। पहले स्टार्टिंग में तो घी कम ही डालिए, उसके बाद फिर हम आ, बेसन भूनते जाएंगे, उसके अकॉर्डिंग फिर घी डालेंगे। पहले ही बहुत ज़्यादा घी डाल देने से क्या हो जाता है कि हमारा बेसन बहुत ज़्यादा लूज़ लूज़ सा हो जाता है, फिर उसके laddu नहीं बन पाते हैं। तो स्टार्टिंग में हम कम, थोड़ा कम घी डालेंगे। ये देखिए मैं बेसन को भून रही हूँ और इसको अभी स्टार्टिंग में लो मीडियम आंच पे भूनना, मीडियम आंच पे समझ लीजिए, मीडियम आंच पे भूनना है। हाई फ्लेम पे हम इसको नहीं भूनेंगे क्योंकि बेसन अगर थोड़ा सा भी जल जाए, लग जाए, फिर हमें अच्छा नहीं लगता वो खाने में, टेस्ट जला जला सा टेस्ट आता है। तो ये देखिए मैं इसको लगातार चलाते हुए भून रही हूँ, इसको छोड़ना नहीं है। बहुत ज़्यादा भी टाइम नहीं लगता बनने में, बस बन जाता है। लेकिन इसकी सिकाई बहुत अच्छी होनी चाहिए। आधा पौना घंटा लगता है इसको भूनने में, भूनते रहो भूनते रहो। फिर ये देखो ये अभी इतना भून गया है। अभी लग रहा है ना बेसन की बहुत सूखा सूखा सा है, कैसे होगा। तो ये देखिए भूनते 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 बेसन ने थोड़े थोड़े घी छोड़ने स्टार्ट कर दिए हैं। भून रहा है ये हमारा, अच्छे से सीख रहा है और इससे बहुत अच्छी खुशबू जब निकलने लग जाए कि हाँ ये सीख गया है, तो इससे बहुत अच्छी भीनी भीनी सी खुशबू निकलेगी। फिर उससे हमें पता चलेगा कि बेसन अच्छे से भून गया है। तो इसके, इसको अब हम इस स्टेज पे हम आंच एकदम बिल्कुल कम कर देंगे, सिम पे कर देंगे। फिर उसके बाद इसको भूनेंगे। ये देखिए अब ये करछी में बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है, अच्छे से ये भून रहा है हमारा बेसन। तो ये देखिए मैंने इतना इसको भून लिया है। इसको फिर इसमें हम इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अगर आपको कुछ जो ड्राई फ्रूट्स अगर थोड़े बहुत पसंद हैं तो उसको भी छोटे-छोटे बारीक डाल सकते हैं, क्योंकि वो बाइट मुंह में आता है तो अच्छा लगता है। बट मैंने यहाँ पे नहीं डाला, मैंने सिर्फ इलायची पाउडर इसमें मिक्स किया है बस, और कुछ मैंने नहीं डाला है। तो ये देखिए ये भून रहा है अच्छे से। उतना सही घी में मैंने और ऊपर से घी नहीं मिलाया, उतना ही घी में हमारा ये बन गया। और इसमें कम से कम जैसे मेरा 300 ग्राम बेसन है, तो 300 ग्राम बेसन में आप 250 ग्राम चीनी का बूरा मिलाएं।
300 ग्राम में 250 ग्राम चीनी का बूरा हम मिलाएंगे और उसके बाद फिर हमारा laddu बनेगा। जब ये अच्छे से भून जाएगा फिर हम इसको एक परात में निकाल लेंगे और बिल्कुल ठंडा होने देंगे रूम टेम्परेचर पे। ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा। फिर हम इसमें चीनी का बूरा मिक्स करेंगे और उसको हाथों से अच्छे से मसल मसल कर मसल के उसको <clears throat> मिलाएंगे अच्छी तरह। ये देखिए मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। अब मैं इसमें चीनी का बूरा मिला रही हूँ, मिक्स कर रही हूँ। अब इसको हाथों की, हाथों से बहुत अच्छे से मसल मसल के मिक्स कर लेंगे हम। और ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है हमारा बेसन बिल्कुल ठंडा हो गया है। उसके बाद ही करना है, हल्का भी गर्म रह जाएगा तो क्या होगा कि चीनी का बूरा <clears throat> इसमें घुलने लगेगा और जिससे कि ये और बहुत ज़्यादा लूज़ लूज़ हो जाएगा। तो ये देखिए मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ, अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है।
तो besan ke laddoo को
हम किसी भी ओकेजन में बना सकते हैं, तीज तीज त्यौहार हो, अभी जैसे करवा चौथ आने वाला है उसमें भी हम बेसन का laddu आप बनाएं मेरी रेसिपी को देख के। बहुत इजी बन जाता है, बहुत जल्दी बन जाता है आराम से, कोई वैसा नहीं है कि नहीं बना पाएंगे। जिसने कभी कुकिंग नहीं भी की है, नहीं भी मिठाई बनाया, वो भी बना सकता है। देखिएगा बना के, अपने हाथ का बना हुआ खा के जो खुशी मिलती है बहुत अच्छा लगता है। laddu वैसे भी बच्चों के, बड़े के, सबके favourite होते हैं, सबको ही अच्छा लगता है खाने में। जी और जो मीठे के शौकीन हैं वो तो खैर खाते ही हैं। तो <clears throat> ये देखिए मैंने मिलाया है। अब इसमें मुझे थोड़ा बूरा कम लग रहा था देखने में, तो मैंने इसमें फिर से थोड़ा चीनी का बूरा और मिक्स करके मैंने इस इसमें मिलाया है। बिल्कुल ही एकदम खिला खिला सा हो जाएगा। फिर उसके बाद तब हम इसमें, और इसमें ना बेसन बिल्कुल बारीक बेसन आप ना लेना चाहें तो इसमें थोड़े दानेदार वाले बेसन आते हैं ना, दानेदार बेसन भी मिक्स कर सकते हैं। और अगर हमारे पास दानेदार वाले बेसन नहीं है तो हम फिर फाइन बेसन में भी थोड़ी सूजी, जिस टाइम पे हम बेसन भूनते हैं उस टाइम थोड़ी सूजी भी हम आधी कप सूजी भी इसमें मिक्स कर देंगे और उसको भूनेंगे, फिर ये और दानेदार laddu बन के तैयार हो जाती है। ये देखिए इसको फिर पहले हम लेके मुठली से गोल गोल खूब अच्छे से प्रेस करके दबाएंगे। उसके बाद फिर हल्के हाथों से हम इसको राउंड शेप देंगे, गोलाई का शेप दे दे के फिर हम बनाएंगे। बहुत अच्छी laddu बनी है। मेरे कम से कम 300 ग्राम बेसन में मेरे 30 laddu बने, 30 laddu मेरे बन के तैयार हो गए। ये देखिए मैं बना रही हूँ। थोड़े से <clears throat> मेरा बेटा भी वहाँ बैठा हुआ था, उसने बोला मम्मा मुझे भी laddu बनाने हैं, तो मैंने उसको भी थोड़ा सा दे दिया उसको भी <laughs> बेसन निकाल के और वो भी अपने अकॉर्डिंग गोल गोल laddu बनाए जा रहा है, खाए जा रहा है। फिर ये देखिए कितनी अच्छी शाइन भी कर रही है, चमक भी आई है और बहुत ज़्यादा लूज़ भी नहीं है और ना टाइट है, बिल्कुल परफेक्ट बनी है, अच्छी बनी है। तो आप लोग भी बनाएँ, खाएँ। और फ्रेंड्स, अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये देखिए <clears throat> besan ke laddoo कितने अच्छे से बन गए हैं मेरे। इसको अच्छे से दबाते हुए, पहले स्टार्टिंग में अच्छे से दबाते हुए इसको शेप दीजिएगा। उसके बाद तब हल्के हाथों से गोल गोल हम दबाएंगे और हमारे laddu बन जाएंगे। ये देखिए, मैं तो फिर अब फिर से laddu बनाऊंगी इसमें। अगर आप लोगों को बेसन के और भी कोई रेसिपी चाहिए, मोहन थाल वगैरह कुछ भी अगर रेसिपी हो तो आप कमेंट करके बोलिएगा, मैं वो भी शेयर करूंगी आप लोगों के लिए। अभी करवा चौथ भी आ रहा है तो अगर आप लोगों को चाहिए होगा तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं वो भी शेयर करूँगी। तो ये देखिए मेरे laddu कितने अच्छे परफेक्ट बन गए हैं, बहुत जल्दी ही बन जाता है ये और हाथों में बिल्कुल नहीं कुछ आ रहा है। ये देखिए कम से कम मेरे तीस laddu बन के तैयार हो गए। यहाँ पे, यहाँ तो पच्चीस हैं, पाँच laddu मेरा बेटा बना रहा है, बना भी रहा है, खा भी रहा है, वो इंजॉय कर रहा है। मैंने उसको भी दे दिए हैं, वो भी बनाता है कि चलो ठीक है बनाए। ठीक है friend, okay bye, thank you.